नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। और आज हम बात करने वाले हैं कक्षा छः के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत आने वाले अध्याय 10 की, और इसका शीर्षक है आंकड़ों का प्रबंधन। इसमें हम बात करेंगे प्रश्नावली 10.2 की। तो हमेशा की तरह सबसे पहले प्रश्न क्रमांक एक पर हम चर्चा करेंगे। प्रश्न क्रमांक एक हमारे सामने है कि निम्नलिखित आकृतियों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें कुछ आकृतियाँ दी हुई है और हमसे कहा जा रहा है कि हमें इसके क्षेत्रफल ज्ञात करने हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये जो पहली आकृति ए क्रमांक में बनी हुई है, एक मिनट में थोड़ा हाइलाइटर का ये चेंज कर देता हूँ ताकि स्पष्ट समझ में आए। हाँ, ये देखिए पहली आकृति जो दी हुई है इसमें एक वर्ग बना है। अब इसमें कितने खाने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ खाने बने हुए हैं। और एक खाना जो है उसकी जो लंबाई है वो एक इकाई है और चौड़ाई भी जो है वो एक इकाई है। ठीक है, अब इसकी सहायता से हमें जो है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए इसके लिए हमें यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। कुल नौ खाने हैं, है ना। तो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा सबसे पहले हल करते समय। देखिए स्टेप का बहुत ध्यान रखिएगा, स्टेप्स लिखना बहुत ज़रूरी है, गणित सुंदर दिखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से है नौ। ठीक, सही कहा ना मैंने। इसीलिए अब आप मुझे बताइए पूरे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल क्या होगा। आप जानते हैं वर्ग का क्षेत्रफल यानी क्या होता है, है ना। ठीक है, लंबाई गुणित चौड़ाई यानी कुल नौ गुणा एक कर देंगे, सबका एक एक है तो हो जाएगा नौ एकम नौ वर्ग इकाई, जो भी इकाई हो। ठीक, तो इस तरह से ये हमारा पहला प्रश्न यहाँ पर हल हो जाता है। इसी प्रकार से अब हम अगले पर आते हैं। अगला है बी वाला। अब देखिए ये बी वाला जो बी वाली जो आकृति है इसमें अगर हम गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच वर्ग दिए हुए हैं। तो हमें यहाँ पर इसके लिए हल में लिखना पड़ेगा बी क्रमांक डालकर हम लिखेंगे पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से पाँच है, इसीलिए आपको लिखना पड़ेगा पूरे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा पाँच गुणा एक के, यानी ये हो जाएगा पाँच वर्ग इकाई। ठीक है, इस तरह से। अब हम आते हैं सी वाले पर। सी वाली आकृति को ध्यान से देखिए। इसमें एक, दो वर्ग तो पूरे हैं, तीसरा आधा है और चौथा भी आधा है। ठीक है, चलिए अब हम इसको हल करते हैं। देखिए किस तरह से हल करेंगे। तो आप इसको ऐसा समझिए कि पूरे वर्ग दो हैं और आधे आधे चार, है ना? पूरे वर्ग दो हैं और आधे आधे चार हैं। तो इसको इस तरह से लिखिएगा कि पूरे पूरे घिरे पूरे घिरे वर्गों, है ना? ऐसे ही लिखेंगे ना आप। लिखिए पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर कितनी होगी? वो हो जाएगी दो। तो पूरे घिरे हुए वर्गों का क्षेत्रफल बराबर कितना होगा? दो गुना एक इकाई, यानी वो हो जाएगा दो वर्ग इकाई। ये इसका एक हिस्सा हल हो गया। अब आपको लिखना पड़ेगा आधे घिरे वर्गों की संख्या। तो मैंने आपको चित्र में बताया था सी वाले में, देखिए आधे वाले चार हैं, तो आपको यहाँ लिखना पड़ेगा संख्या कितनी है, चार है बराबर चार। तो इसलिए नीचे लिखेंगे आप, इसीलिए आधे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल। अब बताइए आधे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? आधा लिया है हमने तो चार का गुणा आधे से कर देंगे, ठीक है ना। तो ये दो एकम दो, दो दूनी चार, तो ये आ जाएगा दो एकम दो वर्ग इकाई, इस तरह से। तो अब आपको लिखना पड़ेगा कुल क्षेत्रफल कितना हो जाएगा भाई? दो धन दो है ना, पूरे का और आधे का, दो धन दो यानी चार वर्ग इकाई। इस तरह से ये हमारा उत्तर हो गया सी वाले का। अब हम आते हैं डी वाले पर, और डी वाले पर आते हैं तो देखते हैं डी वाला क्या दिया है। अब ये एक सीधी सीधी आकृति है, इसमें आप देखेंगे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कुल मिलाकर के आठ वर्ग हमें दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, तो आठ पूर्ण वर्ग, पूर्ण वर्ग है, आधा तो एक भी नहीं है इसमें। तो इसको हम बड़ी सरलता से लिख देंगे। कैसे लिखेंगे? इसमें लिखेंगे पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर आठ है, आठ है ना, तो लिखेंगे इसीलिए क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, बराबर से आठ गुणा एक बराबर से आठ वर्ग इकाई। ये हमारा डी वाला हो गया। अब ई वाले पर आइए, ई वाला देखते हैं क्या दिया है। ये दिया है ई वाला। ई वाले में है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, कुल मिलाकर के दस वर्ग दिए हुए हैं हमें। तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर दस है, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर दस गुणा एक यानी दस वर्ग इकाई। इस तरह से हमारा ई वाला भी पूरा हो जाएगा। अब हम एफ वाले पर आते हैं, देखते हैं एफ वाला क्या है। एफ वाले में आप देखेंगे कि दो वर्ग जो है आपको दिखाई दे रहे हैं, एफ में पूरे हैं और चार आधे हैं। तो हमें इसी इसी तरह से हल करना है। हमें यहाँ पर पहले लिखना पड़ेगा पूरे घिरे वर्गों की संख्या, ठीक है, बराबर से दो, इसलिए क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा दो गुणा एक यानी दो वर्ग इकाई। अब आधे घिरे वर्गों की संख्या कितनी थी? चार थी, इसलिए जो क्षेत्रफल है वो कितना हो जाएगा? चार गुणा आधा कर देंगे, आधे वर्ग लिए तो दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी ये हो जाएगा दो वर्ग इकाई। अब हम लिख देंगे इसीलिए कुल क्षेत्रफल बराबर से दो धन दो यानी चार वर्ग इकाई। ये हमारा उत्तर हो गया एफ वाले का। इसी तरह से हमें जी वाला करना है अब, ठीक है। अब देखिए जी वाला कैसे करेंगे हम। जी वाला जो है हमें दिया हुआ है ये वाला, इसमें आप देखेंगे पूर्ण वर्ग कितने हैं, पहले देखिए एक दो तीन चार, चार पूर्ण वर्ग हैं और एक दो तीन चार, चार ही जो है वो आधे वर्ग हैं, चार पूर्ण वर्ग और चार आधे वर्ग। तो अब हम जी वाले को हल करेंगे। ये मैंने लिख दिया जी वाला, और जैसा कि प्रश्न में दिया था हमें, एक मिनट, हम्म, पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से पूरे घिरे वर्गों की संख्या चार थी इसमें, तो इसीलिए क्षेत्रफल पूरे वालों का क्या होगा? चार गुणा एक यानी चार वर्ग इकाई। स्पष्ट है। अब आधे घिरे वर्गों की संख्या कितनी थी? चार थी, इसीलिए क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? चार गुणा आधा करेंगे हम, दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी दो वर्ग इकाई हो जाएगा। इसीलिए कुल क्षेत्रफल बराबर कितना हो जाएगा? चार धन दो यानी छः वर्ग इकाई। इस तरह से ये हमारा उत्तर हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और जी के बाद एच वाला करते हैं।
एच वाली आकृति को ध्यान से समझते हैं। ये है, इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच पूर्ण वर्ग दिए हैं, पाँच पूर्ण वर्ग इसमें हमें दिए हैं। तो लिखिएगा पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर पाँच है, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा पाँच गुणा एक यानी पाँच वर्ग इकाई। इस तरह से ये हमारा हल हो गया। अब एच के बाद आई वाला करते हैं। आई वाली आकृति को देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, नौ पूर्ण वर्ग दिए हैं। तो यहाँ पे आपको करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा कि पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर कितनी दी हुई है। आई वाले में हमने गिना था ना नौ, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर से नौ गुणा एक होगा, यानी नौ वर्ग इकाई। ये हमारा इसका उत्तर हो गया। अब जे वाले पर आते हैं। जे वाली आकृति क्या दी है हमारे सामने, एक दो पूर्ण वर्ग है, एक दो तीन चार आधे वर्ग है, यानी दो पूर्ण है और दो आधे हैं। तो इसे हमें इसी तरह से हल करना पड़ेगा। एक मिनट, दो आधे थे क्या? नहीं नहीं, चार आधे है ना, दो पूर्ण है और चार आधे हैं। तो सबसे पहले पूर्ण वाले के बारे में लिखेंगे, लिखेंगे पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से दो, इसलिए क्षेत्रफल पूरे वालों का कितना हो जाएगा, दो गुणा एक, है ना, यानी दो वर्ग इकाई। और आधे घिरे वर्गों की जो संख्या है वो बराबर से हो जाएगी कितनी हमारी, चार, इसीलिए जो क्षेत्रफल होगा वो हो जाएगा चार गुणा आधा, यानी दो एकम दो, दो दूनी चार, दो वर्ग इकाई। ठीक है, इस तरह से हमने ये हल कर लिया है बच्चों। ये जे वाला हो गया। अब हम जो है इसमें कुल क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, कुल क्षेत्रफल बराबर से दो धन दो यानी चार वर्ग इकाई। ये हो गया हमारा जे वाला। अब हम एच पे आ, जे के बाद अब हम के पे आते हैं। के वाला देखते हैं। के वाला कैसे दिया देखिए, एक दो तीन चार पूर्ण वर्ग हैं और दो आधे वर्ग हैं, चार पूर्ण हैं और दो आधे हैं। ठीक है, इसको कैसे हल करते हैं देखिए, सिंपल करेंगे, पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से चार है, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर चार गुणा एक यानी कि चार वर्ग इकाई हो जाएगा और आधे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से दो थी, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर से दो गुणित आधा यानी दो से दो कट गया, एक वर्ग इकाई हो जाएगा। इसीलिए कुल क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा, कितना हो जाएगा? कुल क्षेत्रफल हो जाएगा चार धन एक यानी पाँच वर्ग इकाई। इस तरह से, इस तरह से इसे हमें हल करना है। स्पष्ट है, समझ में आया आपको? अब हम आगे बढ़ते हैं, के के बाद में एल वाले पे आते हैं। ठीक है, एल वाले को देखते हैं क्या दिया है हमारे सामने प्रश्न। भाई इसमें तो एक दो, दो जो है वो एल वाले में पूरे वर्ग हैं, और अगर बात करें दो है क्या पूरे वर्ग, एक दो, और मेरे ख्याल से ये वाला भी पूर्ण वर्ग है इसमें, तीन, तीन पूर्ण वर्ग हैं। अब गिनते हैं आधे कितने हैं, आधे गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, है ना। दस वर्ग जो है आधे हैं, तीन पूर्ण हैं और दस आधे हैं। तो अब इसे कैसे हल करेंगे हम, तीन पूरे और दस आधे हैं तो क्या करना पड़ेगा हमें, हमें इसे इस तरह से करना पड़ेगा जैसा हम अभी तक करते आए हैं, पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से तीन है ना, इसीलिए, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर से हो जाएगा, कितना हो जाएगा बताइए, तीन गुणा एक यानी कि तीन वर्ग इकाई और आधे घिरे वर्गों की संख्या बराबर दस है, इसीलिए क्षेत्रफल हो जाएगा दस गुणा आधा यानी दो एकम दो, दो पंचे दस बराबर से पाँच वर्ग इकाई और इसीलिए कुल क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा तीन धन पाँच वर्ग इकाई। ये हो गया हमारा उत्तर। ठीक, अब एल के बाद में एम पर आइए। एम पर आ रहे हैं आप, एम पर आ गए आप। अब एम पर आने के बाद में देखिए एम वाला प्रश्न हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। एम वाला प्रश्न हमारे सामने है। अब देखते हैं हम एम में कितने पूरे वर्ग हैं। ठीक है, एम में कितने पूरे वर्ग हैं, तो एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है और सात है। सात पूरे वर्ग हैं। ठीक, अब आधे घिरे हुए वर्गों की संख्या गिनते हैं हम कितने हैं, है ना। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। कुल मिलाकर के चौदह ऐसे वर्ग हैं जो आधे घिरे हैं और सात ऐसे वर्ग हैं जो पूरे घिरे हैं। तो हम यहाँ पर कैसे हल करेंगे इसे, हम यहाँ पर इस तरह से हल करेंगे। हमें वही करना है, पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से सात है, इसीलिए जो क्षेत्रफल है वो कितना हो जाएगा, सात गुणा एक यानी सात वर्ग इकाई और आधे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से कितनी निकाली थी हमने, चौदह, तो इसीलिए क्षेत्रफल हो जाएगा चौदह गुणित एक बटा दो यानी दो एकम दो, दो सात चौदह यानी कि सात वर्ग इकाई। तो कुल क्षेत्रफल इसीलिए कितना हो जाएगा, बराबर से हो जाएगा सात धन सात यानी चौदह वर्ग इकाई। ये हमारा उत्तर हो गया। ठीक है, इस तरह से हमें इसे हल करना था। अब हम एन पर आते हैं। एन वाले में देखते हैं क्या स्थिति है हमारे सामने। पूर्ण वर्ग कितने हैं, सबसे पहले तो ये गिन लेते हैं, है ना। पूर्ण वर्ग गिने हम, एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना, आठ नौ और ये दस। दस जो हैं हमारे सामने पूर्ण वर्ग दिए हुए हैं। ठीक है, पूर्ण घिरे हुए जो वर्ग हैं वो दस हैं। अब आधे गिनते हैं, आधे को कितने हैं, आधे दूसरे रंग से गिन लेते हैं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए ना। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। कितने दिए हैं, चौदह हो गए ये। और भी दिए हैं क्या कहीं पे, लाइन आ रही है क्या कहीं पे? चौदह के बाद में एक बार फिर से गिन लेते हैं, चौदह, हाँ ये पंद्रह और एक ये सोलह। ठीक है, तो कुल पूरे दस हो गए और आधे सोलह हो गए। ठीक है, अब हल करते हैं। पूरे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से दस, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर से दस गुणा एक यानी दस वर्ग इकाई। अब लिखो आधे घिरे वर्गों की संख्या बराबर से सोलह, इसीलिए क्षेत्रफल बराबर सोलह गुणित आधा यानी आठ वर्ग इकाई। स्पष्ट है, इसीलिए कुल क्षेत्रफल बराबर दस धन आठ यानी अट्ठारह वर्ग इकाई। इस तरह से ये हमारा प्रश्न जो है हल हो जाएगा। स्पष्ट है। मुझे उम्मीद है कि आपको जो है ये प्रश्नावली बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसे हमें इसी तरह से हल करना था। ठीक है, अब हमारी आप जो है ये प्रश्नावली, इसकी जो लिंक है इस वीडियो की, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर साझा कीजिएगा ताकि वो लोग भी देखें इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। और मेरी आपसे फिर बहुत जल्द ही मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ में, नए वीडियो के साथ में, नई प्रश्नावली के साथ में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।